So now will talk about cholecystitis. नाम से पता लग रहा है कॉलिसिस्ट की आइटिस हो रही है, मतलब इन्फ्लेमेशन हो रही है कॉलिसिस्ट की। कॉलिसिस्ट का मतलब है gall bladder. Inflammation of gall bladder जो है तीन टाइप्स की हो सकती है, एक्यूट, क्रोनिक और एक्यूट जो है जो कि क्रोनिक के ऊपर हो रही है। ये तीनों जो हैं ये एसोसिएटेड होती हैं almost always with gall stones. शुरू करते हैं एक्यूट के बारे में। जो एक्यूट है वो कैलकुलस भी हो सकता है और ए कैलकुलस भी हो सकता है। कैलकुलस का मतलब होता है स्टोन्स। तो acute calculus cholecystitis, this is a most common manifestation over here, you can see, जिसके अंदर स्टोन्स हैं। 90% ऑफ द केसेस में क्या होता है कि सिस्टिक डक्ट की ऑब्स्ट्रक्शन होती है। अब क्योंकि सिस्टिक डक्ट की ऑब्स्ट्रक्शन होती है तो this is an emergency situation जिसके अंदर हमें इसका सर्जिकल रिमूवल करना पड़ता है, कॉलिसिस्टेक्टोमी करनी पड़ती है। और ये शुरू कैसे होता है ये हम लोग देखते हैं। इन्फ्लेमेशन है बेसिकली। इन्फ्लेमेशन कभी क्यों होती है? कभी कोई उसको हम लोग बार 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 छेड़ी जा रहे हैं, उसकी इरिटेशन हो रही है, तो केमिकल इरिटेशन की उसकी वजह से उसने इन्फ्लेमेशन कर दी गॉल ब्लैडर की। ऑब्वियसली वॉल की इन्फ्लेमेशन होती है। उसकी वजह से क्या हो रहा है कि इन्फ्लेमेशन की वजह से जो गॉल ब्लैडर है वो एम्प्टी नहीं कर पा रहा, जो बाइल है उसके बाहर जाने में ऑब्स्ट्रक्शन आ रही है आउटफ्लो में, तो अब बाइल जो है वो रहेगा गॉल ब्लैडर के अंदर, तो दैट इज़ बाइल की स्टेसिस हो जाती है। बाइल की जब स्टेसिस होती है ना, तो म्यूकोजा जो कि गॉल ब्लैडर के अंदर होती है वो क्या सिक्रीट करता है, वो एक enzyme that is phospholipase secrete कर देता है। बाइल स्टेसिस होने के वक्त वो फॉस्फोलाइपेज स्टार्ट करता है रिलीज करना। उसकी वजह से क्या होता है कि जो बाइल के अंदर एक प्रोडक्ट होता है दैट इज़ लेसिथिन, वो कन्वर्ट कर देता है फॉस्फोलाइपेज इनटू लाइसोलेसिथिन। अभी जो लाइसोलेसिथिन है ये जो हमारी म्यूकोजा है गॉल ब्लैडर की उसके लिए टॉक्सिक है, तो इसकी वजह से क्या हुआ कि इसकी जो म्यूकोजा है वो डिसरप्ट होगी, तो ग्लाइकोप्रोटीन म्यूकस लेयर डिसरप्ट होगी। जब ग्लाइकोप्रोटीन म्यूकस लेयर डिसरप्ट होगी तो फिर प्रोस्टाग्लैंडिन्स रिलीज होंगे, और प्रोस्टाग्लैंडिन्स जो हैं वो क्या करते थे, इन्फ्लेमेशन करते हैं। और इन्फ्लेमेशन की वजह से ऑब्वियसली इन्फ्लेमेशन हो रही है और प्रेशर पड़ रहा है उसके ऊपर, गॉल ब्लैडर के ऊपर, तो और ज़्यादा बाइल फ्लो जो है वो कम हो जाता है। पहले ही बाइल की स्टेसिस थी और इन्फ्लेमेशन की वजह से प्रेशर बढ़ने से बाइल फ्लो जो है वो कम हो जाता है। सेकेंड जो केस है दैट इज़ एक्यूट ए कैलकुलस। इसमें जो है स्टोन्स नहीं होते, बाकी कॉलिसिस्टाइटिस होता है। क्यों हो सकता है कॉलिसिस्टाइटिस? कोई सर्जरी की है हम लोगों ने, इसी जगह पे कोई सर्जरी की है जिसकी वजह से वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो गई, ट्रॉमा हो गया, बर्न्स हो गए, सिवियर बर्न्स हो गए, जब सिवियर सेप्सिस हो जाती है कोई इन्फेक्शन की वजह से, डिहाइड्रेशन की वजह से बाइल जो है वो फ्लो नहीं कर पा रहा है, वैस्कुलरिटी नहीं है, ब्लड नहीं है, ब्लड फ्लो नहीं कर पा रहा है, तो कोई भी केस हो सकता है कॉलिसिस्टाइटिस का जिसमें स्टोन्स का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तीसरा जो केस है दैट इज़ क्रोनिक cholecystitis, कि काफ़ी टाइम से ये है, ये चल रहा था, एकदम से हमें पता लगा, मतलब या तो हो सकता है कि काफ़ी टाइम रिपीटेड टाइम जो है एक्यूट कॉलिसिस्टाइटिस हुआ लेकिन उसके बाद क्रोनिक हुआ, ठीक है। लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में क्या होता है कि कोई पहले एक्यूट अटैक नहीं आया होता हमें, हमारी जो इन्फ्लेमेशन हो रही है, मतलब काफ़ी टाइम से इन्फ्लेमेशन हो रही है लेकिन हमें उसके कोई सिम्टम्स नहीं आए, काफ़ी टाइम तक हो रही है हो रही है, उसके बाद एकदम से अटैक आया, एक्यूट अटैक, तो that can be chronic cholecystitis, ये भी रीज़न हो सकता है। मॉर्फोलॉजी में देखें अगर हम लोग तो एक्यूट के केस में एनलार्ज्ड रेड पस लाइक चीज़ें होंगी क्योंकि बैक्टीरिया आ सकता है एक्यूट के फॉर्म में, एनलार्ज रेड कलर का। और जो पस वाली चीज़ है that is empyema of gall bladder, उसे हम बोलते हैं empyema of gall bladder. Mild और सिवियर दो फॉर्म्स होती हैं। जब माइल्ड होता है तो वो रेड कलर का हाइपरीमिया और thick and gall gall bladder की जो वॉल है वो थिक हो जाती है, इन्फ्लेमेशन होती है, थिक एंड हो जाती है। लेकिन एक टाइम के बाद क्या होता है कि इन्फ्लेमेशन के बाद सिवियर जब चीज़ें हो जाती हैं तो फिर वहाँ पे नेक्रोसिस शुरू हो जाती है। अब कहीं वो थिकनिंग हो रही है उसकी और उसके बाद नेक्रोसिस शुरू हो जाती है। नेक्रोसिस क्या होती है? सेल डेथ होना। तो सेल डेथ होने की वजह से वहाँ पे ब्लैकिश, ग्रीन ब्लैकिश सा कलर अपीयरेंस आ जाता है। पहले हमने बोला रेडिश और फिर ब्लैकिश आ गया, तो this is known as gangrenous cholecystitis, gangrene सा बन जाता है एकदम से। क्रोनिक कंडीशन में स्टोन्स बन सकते हैं कि ज़्यादा देर से बाइल जो है वो वहीं पे स्टे कर रहा है तो स्टोन्स बन सकते हैं, फाइब्रोसिस हो सकती है उस एरिया में। और रोकिटांस्की एशॉफ साइनसिस, ये क्या होता है कि जो म्यूकोजल ऊपर ऊपर वाली जो म्यूकोजल लेयर है ना उसकी आउट पाउचिंग हो जाती है। म्यूकोजल लेयर की आउट पाउचिंग होना through the walls of gall bladder, this is Aschoff sinuses. अब इसके क्लिनिकल फीचर्स जो हैं, बिलियरी पेन होगी वही वाले रीजन पे, कौन से वाले, अपर एब्डोमिनल वाले रीजन पे, for more than six hours. And ये राइट शोल्डर तक जा सकती है, मतलब राइट अपर अपर एब्डोमेन में शुरू हुई और राइट शोल्डर तक जा सकती है। वही सेम फीचर्स हैं, फीवर, इन्फ्लेमेशन वाली कंडीशंस हो सकती हैं, फीवर हो गया, नोजिया हो गया, ल्यूकोसाइटोसिस हो गया, इन्फ्लेमेशन में डब्ल्यू बी सी का नंबर बढ़ गया। और गॉल ब्लैडर वो है, वो टेंडर है। टेंडर का मतलब होता है कि जब हम उसे टच करें तो हमें फील हो, पेन फील हो। अगर हाइपर बिलीरुबिनीमिया हो जाए वो भी कॉन्जुगेटेड, तो फिर वो सजेस्ट करता है कि ऑब्स्ट्रक्शन हो रही है कॉमन बाइल डक्ट की। अब हम इसे डायग्नोज कैसे कर सकते हैं? अल्ट्रासोनोग्राफी। देन इसकी कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकती हैं? वही सेम जो हमने उसमें की थी स्टोन्स के केस में कि परफोरेशन हो सकता है, रप्चर हो सकता है, रप्चर होकर वो पेरिटोनाइटिस कॉज कर सकता है, इन्फ्लेमेशन पेरिटोनियम की कॉज कर सकता है क्योंकि रप्चर होकर पेरिटोनियम में आ जाए। फिस्टुला बना के और किसी ऑर्गन में चले जा सकता है और किसी ऑर्गन में जाके फिर इफ़ेक्ट दे सकता है अपना। और वहाँ पे अगर स्टेसिस हो रही है, बाइल कोई चीज़ खड़ी रह रही है, तो मैंने कितनी बार बोला कि वहाँ पे बैक्टीरिया की ग्रोथ हो सकती है, तो बैक्टीरिया का सुपर इन्फेक्शन हो जाना, सेप्सिस हो जाना। So all these are the serious complications. Next हम देखते हैं कार्सिनोमा ऑफ गॉल ब्लैडर। ये लास्ट है गॉल ब्लैडर का। इसमें भी वही सेम चीज़ें गॉल स्टोन्स की वजह से ही, सब चीज़ें गॉल स्टोन्स की वजह से हो रही हैं। एक बीमारी ले ली, वही हमने हर जगह डाल दी है। That is known as cholelithiasis. Cholelithiasis और वही गॉल स्टोन्स 95% केसेस में यही रीज़न होता है।
स्टोन्स या फिर कोई भी इन्फेक्शन हुई उसकी वजह से क्या होता है कि क्रोनिक इन्फ्लेमेशन होनी शुरू हो जाती है, हल्की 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 क्रोनिक इन्फ्लेमेशन हो रही है, हमें नहीं पता चला, और then it will lead to cancer. अब इसकी जो मॉर्फोलॉजी है वो दो टाइप्स की है, इन्फिल्टरेटिंग और एक्सोफाइटिक। इन्फिल्टरेटिंग मतलब ज़्यादा कॉमन है और इसमें क्या होता है कि अंदर घुस जाते हैं, इन्फिल्टरेट इन जाना, अंदर जाना, घुस जाना। और एक्सोफाइटिक का मतलब है उभरी उभरी होना, दोनों उल्टी है, क्योंकि एक्स बोल दिया और यहाँ पे इन बोल दिया, इन मतलब अंदर और एक्स मतलब बाहर। तो जैसे कॉलीफ्लावर मांस होता है ना, गोभी का फूल होता है, तो वो जैसे उभरा उभरा सा होता है, तो वैसा कुछ मांस होता है ये। मोस्ट कॉमन जो कार्सिनोमा है दैट इज़ एडिनोकार्सिनोमा, मतलब कि ग्लैंडुलर टिश्यूज़ जो है उसकी ग्रोथ ज़्यादा होती है, उसका कार्सिनोमा होता है। क्लिनिकल फीचर्स जो हैं उसमें वही सेम एब्डोमिनल पेन और उसकी वजह से बिलीरुबिन वगैरह के इंक्रीज़ होने की वजह से, क्योंकि बाइल स्टेसिस हो रही है ना, तो जॉन्डिस हो सकता है, और एनोरेक्सिया, नोजिया, वॉमिटिंग, ये सब कंडीशंस आ सकती हैं। डायग्नोसिस जो है इसका बहुत ही एडवांस स्टेज में होता है, पहले हमें पता ही नहीं लगता क्योंकि क्रोनिक इन्फ्लेमेशन से गुजरा होता है और क्रोनिक हमें जब तक नहीं पता लगता जब तक वो कुछ मैनिफेस्ट नहीं कर रहा। तो एडवांस स्टेज में हमें पता लगता है इसका डायग्नोसिस और इसीलिए इसका जो प्रोग्नोसिस है that is poor. तो यार this was all about liver pathology. If you have any query regarding this whole topic you can ask, and uh, if you like the video please subscribe. Thank you.